आप देख रहे हैं, हेड्लाइन्स टेली, ह्टी न्यूज कोरोना संक्रमन के इस भयावहत दौर में भी शास के अधिकारी वकर्मचारी ब्रश्टाचार करने से पास नहीं आ रहे हैं जहां डौक्टर, पुलिस, सफाई कर्मी को कोरोना वारियस पना कर उनका संमान किया जा रहा है वहीं कति पयाधिकारी वकर्मचारी ब्रश्टाचार करके उनके प्रयासों को विफल करते दिख रहे हैं ऐसा ही एक मामला तब प्रकाश में आया जब स्वास्त विभाग द्वारा एमवाई स्पताल में डॉक्टर और मेडिकल स्टाफ के लिए भीजे गए N95 मास्क जिन पर जेनरिक 95 लिखा हुआ था उन्हें एमवाई के डॉक्टर वा मेडिकल स्टाफ ने रिजेक्ट कर दिया बताय जा रहा है कि लगफ़क दो हजार मास्क एमवाई में भीजे गए थी धाईसो रुपे की कीमत के यह मास्क घटिया वन नकली बताय गए मामला उजागर होने पर स्वास्ति विभाग में हरकंप मच गया और ताबर तोड स्टोर प्रभारी डॉक्टर माधव हसानी को हटा कर डॉक्टर विरेंद्र राजगी को स्टोर प्रभारी नियुक्त किया गया इस मामले में कलेक्टर मनीश सिहा ने भी जाच के आदीश दे दिये हैं आज इसमें के कुछ मास्क स्वास्ति विभाग के स्टोर जहां से लोगों को सामगर वितरित की जाती है वहाँ पर डस्ट बिन में भी पाई गए अभी स्टोर कीपर से जानकारी प्रापती है कि लगवागी खजार मास्क उनों ने बापिस की है हैं और वल्कि उन्होंने 2000 हमसे और महांगे हैं शायद क्वालिटी को लेकर कुछ बात आई थी और 2000 उन्होंने वापिस मांगे उनको देने के लिए मैंने भी स्टोर कीपर बात कर लिए और जैसे ही वो हमारे पास आते हैं उनके यह वापस जो आ आये हैं सर यह क्या कारण प्रबारी प्रबारी यह कौन है उन्हें इसे सब जो खरीदी है इन सब को लेकर क्वालिटी को लेकर जो अनिमित्ता हैं पाई नहीं थी या अनिमित्ता की सम्भावना पाई महीं थी इनको देखते हुए कुछ जाच चल रही है तब तक के लिए इनको हटा कर इनकी जो बैपर दॉक्तर वीरेंज राजगीर को मुका दिया गय के लावा पीपिकिट के लावा और भी कोई चीज़े जो है जिसमें गड़बर कुए हैं नहीं